जिस तरीके से लगातार किसानों का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, पांचवें दौर की बैठक पर सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। लिखित आश्वासन देने की बात भी निकलकर यहां पर सूत्रों के हवाले से सामने आ रही है और अब इस बैठक के बाद क्या नतीजा निकलकर सामने आता है ये देखना होगा। बढ़ते हैं आगे। नए कृषि कानून के विरोध में एक और किसान अपनी मांगों को लेकर डटे हुए हैं। ऐसे में केंद्र सरकार और किसान संगठन के नेताओं के बीच आज पांचवें दौर की बातचीत हो रही है। तो विज्ञान भवन भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत भी पहुंचे, जिनका कहना है कि किसान हर बार उम्मीद लेकर विज्ञान भवन पहुंचता है, लेकिन हर बार किसान निराश होकर जाता है।
मौजूद हैं राजधानी दिल्ली के विज्ञान भवन के बाहर और बातचीत करने के लिए हमारे साथ भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत जी हैं। राकेश जी, आज पांचवें दौर की बातचीत होनी है, कितनी उम्मीदें हैं आप लोगों को?
हाँ पांचवें दौर की है। हमें तो पूरी उम्मीद के साथ में किसान आता है, हर बार आता है, फिर यहाँ से निराश लौट जा, हर बार उम्मीद के साथ आवे फिर निराश लौट जा। हमें तो पूरी उम्मीद है कि सरकार बात माने और ये गतिरोध जो बना हुआ है ये दूर हो।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के यहाँ एक आज हाई लेवल बैठक हुई थी जिसमें रक्षा मंत्री पीयूष गोयल, कृषि मंत्री सभी लोग मौजूद थे।
हाँ
क्या लगता है जो पिछले दस दिनों से गतिरोध चलता आ रहा है वो खत्म होगा?
वो तो क्या ड्राफ्ट लेकर आएगी सरकार? आज वहाँ पे मीटिंग होकर वे आएंगे तो कोई ना कोई एक अच्छा ड्राफ्ट लेकर आएंगे, जो किसानों की डिमांड थी उस ड्राफ्ट को लेकर यहाँ पर आएंगे।
सरकार कह रही है कि एमएसपी जारी रहेगी और जो अनाज मंडियां हैं वो भी सेफ रहेंगी, तो इस पर आप लोग मान जाएंगे या जब जो तीनों कानून हैं वो रद्द करने की ही मांग है?
हमारा यह है कि एमएसपी पर कानून बने कि इसके नीचे पर खरीद नहीं होगी, ठीक है। मंडियों में सेम टैक्सेस लगे, ये भी उस बिल के अंदर है, आएगा। बाहर आप फ्री कर दो, अगर मंडी में टैक्स लगेगा तो मंडियाँ कैसे बच जाएगी? सुनेंगे इनकी बात, ये क्या क्या चीज़ लेकर आए, सुनेंगे।
अगर आज बातचीत का कोई नतीजा नहीं निकलता है तो आगे की रणनीति क्या है? भारत बंद का आह्वान तो पहले ही आप लोग कर चुके हैं।
हाँ, हम तो बैठे हुए हैं, हम क्या कहीं जा रहे हैं, फिर बात कर लेंगे, लेकिन उम्मीद है कि आज सकारात्मक मीटिंग होगी आज।
चलिए, तमाम बातचीत के लिए शुक्रिया। तो ये हमारे साथ भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत थे, जिनका साफ तौर से ये कहना है कि आज जो बैठक होने वाली है पांचवें दौर की, उसमें कहीं ना कहीं एक बीच का रास्ता निकलेगा। इस वक्त दिल्ली के विज्ञान भवन पर जो तमाम किसान संगठन है वो पहुंच चुके हैं और दो बजे जो केंद्र सरकार और किसान संगठन के नेता यहां पर पहुंचे हैं उनके बीच बातचीत शुरू होगी और ये देखना दिलचस्प होगा कि आज क्या किसानों का धरना प्रदर्शन खत्म होगा या सरकार किसानों को मनाने में कामयाब होगी या नहीं होगी। कैमरा पर्सन शेरा सिंह के साथ इंद्रसेन यादव, जनतंत्र टीवी, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.